Hello friend, आप सभी का फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल में धमाकेदार स्वागत है। तो आज हम लोग देखेंगे अनुग्रह नारायण मगध मेडिकल कॉलेज जो है क्या क्या सुविधाएँ यहाँ पर और कौन कौन सा डिपार्टमेंट की व्यवस्था है। तो सारा कुछ डिटेल्स हम लोग जानेंगे। हम आए थे यहाँ पर एक मरीज को लेकर के जो दिखवाने के लिए, तो हमने कौन कौन सा सुविधाएँ हैं सोचा मैंने आपको दिखाते चलूँ और ख़ुद भी मैं सारा कुछ जानकारी लूँगा। तो आइए इस वीडियो में बने रहें। सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे जो छात्रावास है, छात्रावास आपको ये जो भी बिल्डिंग आपको दिख रहा होगा ये कॉलेज का छात्रावास है। और साथ ही आपको सबसे फर्स्ट में ही मिल जाएगा आपको प्रधानमंत्री औषधि केंद्र, जो कि आपको जेनरिक नाम से यहाँ पे मेडिसिन मिलता है और कम ही दाम में मिल जाता है, जैसा कि आप भीड़ भी देख रहे होंगे। साथ ही साथ आपको एक परिसर में मंदिर भी है, जो कि जो कि आप दवाओं के साथ साथ दुआओं का भी आनंद ले सकते हैं। और आगे हम लोग चलते हैं, जो कि आपका पुराने बिल्डिंग दिख रहा होगा, front view Anugraha Narayan Magadh medical college का, जो कि आपको पूरे बिल्डिंग का अंदर जाने के बाद और सभी डिपार्टमेंट को जा कर के देखेंगे और दिखाएंगे भी कि क्या-क्या सुविधाएं हैं, ताकि आप भी अब जब भी कभी आएँ तो आप यहाँ पे किसी भी तरह का परेशानी ना हो। आप डायरेक्ट कभी भी किसी भी डिपार्टमेंट में जाकर इलाज करवा सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहें। तो आइए सबसे पहले मैं दिखाता हूँ आपको कि यहाँ पर रक्त केंद्र की भी सुविधा है सकते हैं और ब्लड दे भी सकते हैं, यानी ब्लड बैंक की सुविधा है। साथ ही साथ हम आपको दिखाएंगे शिशु विभाग, जो कि चाइल्ड डिपार्टमेंट, यहाँ पे जो भी बच्चे से जुड़ी हुई बीमारियाँ होती है, आप OPD के लिए भी यहाँ पे बच्चों के लिए आ सकते हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पर टीकाकरण, सभी तरह का टीकाकरण किया जाता है। आप अपने छोटे बच्चे को टीकाकरण भी यहाँ लगवा सकते हैं और यहाँ लगता भी है। अब मैं आपको दिखाऊंगा जो कि एक्सरे और रेडियोलॉजी और अल्ट्रासाउंड का जो रूम है और आईसीयू शिशु लोग का। तो सबसे पहले मैं अभी चलूँगा केंद्रीय अभिलेखागार की ओर, जो कि आप जानते ही हैं, जिसे हम लोग केंद्रीय अभिलेखागार कहते हैं। तो ये केंद्रीय अभिलेखागार है, यहाँ पर सभी हॉस्पिटल से जुड़ी कागजात और दस्तावेज यहाँ पे होती है। साथ ही साथ मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पर कौन-कौन सा और डिपार्टमेंट है। तो हम लोग आते हैं, अब हम लोग देखेंगे जो कि ऑपरेशन थिएटर का जो ये वेटिंग रूम है, यहाँ पर महिला शौचालय और पुरुष शौचालय की अलग सुविधा है। साथ ही आपको यहाँ लिफ्ट की भी सुविधा मिल जाएगी, आप लिफ्ट का भी आनंद ले सकते हैं और साथ ही मथुरा पेंटिंग भी आपको दिख जाएगा। इसके साथ साथ ही चर्म एवं रति विभाग जो है OPD के लिए चर्म रोग का बहुत अच्छा इलाज होता है। अभी मॉर्निंग टाइम में देख रहे होंगे आप, ज़्यादा भीड़ नहीं है, लेकिन आप अगर थोड़ा लेट से आएंगे तो बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है। तो पाँच रुपया में मात्र पर चर्म से जुड़ी हुई सारी बीमारियाँ पे आपको मिल जाएगा। हड्डी बाह्य विभाग, जहाँ पर हड्डी से जुड़ी हुई कोई भी परेशानी हो करवा सकते हैं इलाज। और साथ ही साथ आपको ये बिल्डिंग का व्यू दिख रहा होगा, जहाँ पर अलग अलग डिपार्टमेंट बटा हुआ है।
यह है नेत्र रोग, जहाँ पर किसी भी तरह से आँख से हैरानी हो, परेशानी हो या कोई भी तरह का बेचैनी हो तो आप आकर यहाँ पर इलाज करवा सकते हैं। आँख से जुड़ी हुई है डिपार्टमेंट आँख का। अब आते हैं हम लोग स्त्री प्रसव रोग एवं प्रसव विभाग, जो कि स्त्री के लिए, गर्भवती महिलाओं के लिए यहाँ पे सुविधा है। और साथ ही ये शल्य चिकित्सा विभाग, शल्य चिकित्सा विभाग में डॉक्टर जेपी सिंह जिनका मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल है वो भी यहाँ ड्यूटी में है। और साथ ही आपको मैं फिर से आपको केंद्रीय अभिलेखागार की ओर ले जाता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि सीटी स्कैन का रिपोर्ट कहाँ पे वितरण होता है। तो ये केंद्रीय अभिलेखागार था, यहीं पे बगल में सीटी स्कैन रिपोर्ट का वितरण किया जाता है। और ये आपको मैं दिखाऊंगा कि जहाँ की सीटी स्कैन कहाँ पे होता है और किस तरह से होता है, होते हुए मैं आपको लाइव दिखवाऊंगा। तो ये वीडियो के अंत में बने रहें। तो अब मैं चलता हूँ आईसीयू, जो बच्चों लोग का होता है, एनआईसीयू जिसको हम लोग बोलते हैं, जो Emergency होते हैं, जिस बच्चा को Emergency में रखा जाता है तो उसे एनआईसीयू बोलते हैं। और साथ ही बगल में पीआईसीयू भी है। अब मैं चलता हूँ आपको भंडार की ओर। आप जानते हैं कि भंडार क्या होता है, जहाँ भी किसी भी चीज़ का जमा करना हो तो ये है सर्जिकल भंडार। सबसे पहले मैं आपको सर्जिकल भंडार दिखाता हूँ। यहाँ पे सर्जरी से जुड़ी हुई जो भी चीज़ है, इक्विपमेंट होती है, सब जमा होता है। ये आप देख रहे होंगे ऑर्थो, ये देख रहे हैं जितना भी लोग है, किसी का पैर टूटा हुआ है, किसी का हाथ टूटा हुआ है, तो ये ऑर्थो था। अब हम लोग चलते हैं अब pharmacy की ओर, लेकिन बोर्ड में आपको दिख रहा होगा स्त्री एवं प्रसव रोग विभाग, जो कि इस साइड में है। इस साइड में हम लोग इसके पहले भी गए थे। तो अब आइए हम इस साइड चलते हैं, जो कि अपना pharmacy दवा वितरण केंद्र, जो कि पुरुष के लिए अलग काउंटर है और महिलाओं के लिए अलग काउंटर है। तो ये ए वन टू पुरुष के लिए ये है pharmacy Anugraha Narayan Magadh medical college का। तो यहाँ पे महिलाओं का ये काउंटर है। यहाँ पर वही व्यक्ति मेडिसिन आते हैं लेने जो कि OPD अभी दिखवाए हैं, उसी लोग का ये दिया जाता है मेडिसिन। साथ ही ये नया वाला बिल्डिंग का लुक देख रहे होंगे और ये है ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का बोर्ड। अब आते हैं हम लोग जिसका वेट कर रहे थे, वो है सीटी स्कैन रूम। ये सीटी स्कैन का रूम है जो कि देख रहे होंगे आप सीटी स्कैन होते हुए, और सीटी स्कैन का मशीन भी यही है। अब मैं इससे सीटी स्कैन से जुड़ी एक जानकारी बता दूं कि अगर आप मगध मेडिकल में आते हैं किसी भी बीमारी का इलाज करवाने, अगर आपका सीटी स्कैन लिख दिया गया है तो आप सीटी स्कैन तो करवाएंगे ज़रूर, लेकिन आपको सीटी स्कैन का रिपोर्ट दिया नहीं जाएगा, ना ही आपको दिया जाएगा, ना ही आपके परिजन को दिया जाएगा। तो अगर जो भी व्यक्ति ऐसा सोचते हैं कि वहाँ जाने के बाद सस्ता में सीटी स्कैन करवा कर और वहाँ से आ जाएंगे, तो ये चीज़ नहीं हो पाएगा। यही चीज़ हमें थोड़ा ख़राब लगा। अगर आप पेशेंट अगर छुट्टी भी देते हैं तो यहाँ से वो सीटी स्कैन का रिपोर्ट नहीं देता है, तो ये चीज़ हमें थोड़ा सा ख़राब लगा, लेकिन ये नहीं होना चाहिए। अगर आता है तो उसे दे देना चाहिए।
साथ ही मैं आपको अब दिखाऊंगा कि जहां आप आएंगे अगर हॉस्पिटल में तो सबसे पहले आप कहां जाएंगे जो पुर्चा कटाने के लिए। तो ये देख रहे हैं क्या क्या सुविधाएं हैं OPD में, सर्जरी के लिए, नेत्र के लिए, कान के लिए, आँख के लिए, हड्डी के लिए, गला के लिए। तो ये देख रहे हैं पंजीकरण केंद्र था, वहाँ पे आप कटवा सकते हैं। साथ ही आप देख रहे हैं अनुग्रह नारायण मगध मेडिकल कॉलेज का जो आपातकालीन जिसको बोलते हैं आकस्मिक विभाग है, यानी Emergency डिपार्टमेंट। तो देखिए Emergency डिपार्टमेंट बहुत भीड़ रहता है। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, ये है Emergency डिपार्टमेंट का गेट। और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि Emergency डिपार्टमेंट का जो पंजीकरण का काउंटर है वो अलग होता है। डायरेक्ट यहाँ आकर भर्ती हो तो यहाँ पंजीकरण होता है। ये सब सारा जो बेड है ये Emergency डिपार्टमेंट का, बहुत सारा भीड़ है यहाँ पे, आप बहुत सारा मरीज है। आपको जो ये गाड़ी दिख रहा होगा, ये गाड़ी स्पेशल उसके लिए है जो मृत व्यक्ति है, यानी शव वाहन ये है। जो व्यक्ति मृत हो जाती है, किसी तरह डेथ हो जाता है, तो उसे सुरक्षित अपनी जगहों पर ले जाने के लिए इस वाहन का उपयोग किया जाता है। इस गाड़ी में एक ही सुविधा है, आ, आइस बॉक्स की सुविधा है। इसी होते हैं सुरक्षित अपने जगहों पर जाते हैं और इसमें किसी भी तरह का बॉडी का नुकसान भी नहीं होता है। तो ये है देख रहे हैं बॉक्स, इसी बॉक्स में डाला जाता है मृतक को। तो thank you, धन्यवाद।